कोरोना महमारी के बढ़ते मामलों को देखते हुए राज्य सरकार ने आज से पूरे प्रदेश में दो पहर दो बजे के बाद सबी प्रतिष्ठानों को बंद किये जाने के आदेश जारी किये हैं इस दोरान केवल आवश्यक जरूरतों वाली दुकानों को ही छूट दी गई है लेकिन जब हमारी टीम ने आज राजधानी देहरादून के बाजारों का मुआयना किया तो बाजार में लोगों की भीर दिखाई दी वहीं शहर के कुछ इलाकों में सन्नाटा भी पसरा नजार आया और जब दुकानदारों से सरकार की नई गाइडलाइन को लेकर सवाल किये गए तो नों ने नाराजधी जताते हुए क्या कुछ कहा आप भी सुनिये करोना में हमारी के बड़ते प्रकॉप को देखते हुए रजी सरकार ने नई जारी किये जिसके तहट सारे बजार दो बज़े बंद करते जाएंगे सिर्फ अवशक सेवाओं को छूट दी गई है बाकी रात्री कर्फी को भी बढ़ा दिया गया साथ बेजे से पाइवे तक करते हैं जिसे वेपारी खासे नराद दिखने आई वेपारी से बातचीत करते हैं सरकार ने फैसले लिया है कि जो भी बजार है वो दो बज़े बंद करने का कोई सेंस नहीं मैठ रहा है क्योंकि हमारा प्रशन बजार इस पैंसी रोड ग्यारा वह तो दुखाने खुलती है अर कि 11 भी धुखाने खुलने के बास दो बज़े बंद कर देंगे तो उसमे हम क्या भिक्री करेंगे característ कि आपने दौकरों को देंगे आपने घर ली जाएंगे ना चाहिए लेकिन नहीं है क्या भिखरि करेंगे की से देंगे क्या कि से देंगे हम हमें तो अच्छा नहीं लगा हम सरकार जो इतक कि मांग करने कि दूसरों को चेतावनी भी देते हैं कि आप पूरोना से बचाओ करें मास पहने हाथों को सैनिटाइज करें दोगज की दूरी के रखें और दुकानों पे हम फ्लेक्स लगवाने के लिए सब दुकंदारों को बोल रहें कि जो फ्लेक्स लगाएं जो दुकंदार अगर कस्टमर को याता है और वह मास नहीं लगाता है तो हम समान नहीं देंगे हम अपनी इवाज़त खुद कर रहें आप भी एक दुकान दा रहे हैं सरकार ने दो वज़ा बंदी के आदेश दिया तो क्या कुछ कहेंगे जबारे में क्या तो संपूर लोग डाउन लगा जा सब्सक्राइब करेंगे क्या कुछ कहेंगे कैसा आदेश सरकार करेंगे यहां टाइमिंग बढ़ाई जाए या फिर पूंड रूप से लोग डाउन लगा जाए इससे सभी दुकान दार जितने विए सब परिशान हो रहे हैं 11 वह तो दुगानी खोलते हैं दो बंद कर दें क्या करेंगे इतने करायदार है यह सब उनको बहुत परशानी के लोग डों लगाए जाए फिर टाइम बढ़ाए जाए जो है च्छे बज़े बढ़ें बाकि आप जाएं साफ सोचें क्या करना चाहिए जैपार्यों का सीथे तरफ पर कहना है कि बजार को दो बज़े बन कर किया कुछ क सरकार क्शार में तो बड़ी असानी से किया क्या कि बजार जो है दिनमें दो बज़े दुटों चुलिगा यह कोई लॉजिक नहीं है कि बजार दिन में दो बज तक खोला जाए गर्मी का टाइम है लेडीज या जैन्ट कस्टमर नहीं निकलता दिन के टाइम पे कस्टमर होता है शाम के टाइम चाओं में और वैसे भी बिमारी का महौल चल रहा है इतना आप खुछ समझदार हैं सबन लेकिन बजार जो है कम से कम 6 बजे तक होना चाहिए शाम तक करने का कोई वह महत्वन यह बजार का इससे बढ़िया तो बंदी कर दो ज्यादा बढ़िया जब दुकंदार को मारना है तो पूरा ही मार दो आधा दूरा क्यों मारना है दुकंदार खासी विरोध में हैं और खफा है सरकार सक्ति सरकार ने जो आद्शबा बंद कर दे गी तो हम लोगों का व्यापार कैसे चलेगा हमारे के खर्चे कहाँ पूरे होंगे हमारे को EMI देनी है हमारे लडकों के खर्चे देने हैं बजार बंद करने का कोई ग horror आगरके कर दो छे बाजार उसको जो है खोल के रखे तो कम से कम जितने लोग हैं वहीं अपना हमारे जैसे वरकर हैं जब मेरें दस आदमिया काम करते हैं तो दस के दस बाहर जाएंगे बाहर जाएंगे कुछ खाएंगे पियेंगे सडकों पर घूमेंगे तो उससे तो अच्छा है कि वह मैं यहीं को आ जब जांडार को का टाइम करेंशने लगता हैसाध क्गा को मिश्यक्ति दुगान-धार houses सब्सक्राइब और यह चैंकरने का क्यों सब्सक्राइब करेंगे लेकिन अब 2 sih बंद करने बाद गर दाकर का होगा और ज्यादा हम लोग बीमारी को फैलाएंगे यहाँ पर हम खुद कोशिश करते हैंं कि हमारे जितने हम इसे बूर हो तोग घर दयाकर क्या होगा हम लोग बैठेंगे लोगों के साथ बैठेंगे खाली होगा तो आट में क्या करेता है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि कम से कम दुकान जो है 6 बहित खुले मार्केट पूरी 6 बहित खुले हब उसे जुड़ने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आकन दबाना ना भूले